Hello friends, welcome to my channel. जैसे कि हर एक नया टॉपिक लेकर आता हूँ, तो आज आपके साथ जो शेयर करने जा रहा हूँ how to care polar blue parrot fish fry. Polar blue parrot fish का फ्राई को केयर कैसे करें, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैंने ब्रीडिंग के बाद फ्राई का जो केयर लिया था वही आपके साथ शेयर करूंगा। तो प्लीज वीडियो को पूरा देखना, स्किप करके मत देखना, तभी आपको बाद में कोई दिक्कत नहीं आएगा। इससे पहले मैंने polar blue parrot fish का केयर का पूरा वीडियो और इस फिशेस का ब्रीडिंग का वीडियो मैंने दे दिया था। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो वीडियो का नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है उसका लिंक मैंने दे दिया है, और ऊपर जो वीडियो का आई बटन है उस, उसमें भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपके पास एक रिक्वेस्ट था, अगर आपने मेरा चैनल पर नहीं आया, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल में हर एक फिश रिलेटेड नया नया वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो चलिए बिना कुछ बात बताए शुरू करते हैं।
I was waiting for her call. She was talking to someone. I just need some time alone. 'Cause I
पहले आपको ये बताता हूँ लोगों ने गलती क्या करते हैं। बहुत लोगों ने क्या करते हैं, फ्राई होने के बाद मेल और फीमेल को हटा देता है। आप ऐसा मत कीजिए, क्योंकि ये जो फिश है ये दूसरे फिशेस के तरह नहीं है, ये अपना फ्राई का खुद ख्याल रख सकता है और केयर भी कर सकता है। आप ऐसा मत कीजिए। और भी बहुत लोगों ने क्या करते हैं, एग ले करने के बाद मेल को हटा देता है। ये तो सबसे बड़ा गलती है। अगर आप मेल को हटा देंगे वो एग हैच कौन करेंगे? एग हैच करने के लिए मेल मदद करता है, तो आप ऐसा गलती मत कीजिए, आप मेल को मत हटाइए। आप पहली बार ब्रीडिंग करने जा रहे हैं, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप ऐसा गलती करते रहेंगे, क्योंकि आप आप लोग जो देखता है वही करते हैं। क्या देखता है आप लोग के मेल या फीमेल फिश वो एग और फ्राई खा लेते हैं, उस उसके मुंह में अंदर वो घुसा लेते हैं और फिर बाहर निकलता है। तो आप सोचता है कि मेल और फीमेल फिश या फ्राई और एग को खा लेता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसा क्यों करता है मैं आपको बताता हूँ, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा इसके बाद। जब एग को फंगस लगता है तो तब एग वाइट हो जाता है, सफ़ेद एग हो जाता है। आप लोग नहीं देख सकते वो एग सफ़ेद हो गया, लेकिन फिश देखता है, वो जो मेल और फीमेल फिश है वो देख सकता है। तो जब उसको फंगस लगता है उसको छुड़वाने के लिए एग को वो मुख में अंदर ले लेता है, फिर उसको बाहर निकलता है। अगर फंगस उस उससे छोड़ गया तो, उस एग से फंगस छोड़ गया तो फिर वो बाहर निकलता है। तो नहीं छोड़ता है तो वो एग खा लेते हैं, क्योंकि वो जो फंगस है वो दूसरे जो एग है जिसमें फंगस नहीं लगा उसमें ये फैलने से रोकने के लिए वो एग खा लेता है।
अगर आप वो एक छोड़ देंगे तो दूसरे एक कोई फंगस लग जाएगा, इसलिए वो एक वो खा लेते हैं। और फ्राई के लिए भी एक ही प्रोसेस वो करता है। अगर वो फ्राई को फंगस लग गया, वो मुख में घुसा कर वो फंगस छुड़वाने की कोशिश करता है। अगर छोड़ गया तो वो फ्राई को बाहर निकाल देता है, अगर नहीं छोड़ा तो वो फ्राई वो खा लेते हैं, क्योंकि दूसरे फ्राई को वो फंगस स्प्रेड करेंगे, फैलने लगेंगे, वो फिर फ्राई सभी फ्राई मारने लगेंगे, इसलिए वो काम करता है। तो उम्मीद करता हूँ इस इसको जानने के बाद आपको सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो प्लीज़ आप मेल और फीमेल को मत हटाइए उस फ्राई से। एक महीना तक वो फ्राई का जो पेरेंट्स है मेल फीमेल पेयर उसके साथ ही रखिए। तो मेन टॉपिक पर आता हूँ, केयर कैसे करें फ्राई का। तो पहले आपको टैंक का साइज बता दूँ। ब्रीडिंग करने के लिए आपको मिनिमम टू फीट का टैंक चाहिए। अगर आप प्रॉपर स्पेस देंगे, एक प्रॉपर एनवायरनमेंट देंगे, तभी वो फ्राई हैप्पीली रहेगा और जिंदा भी रहेगा। तो मिनिमम आपको टू फीट टैंक चाहिए ब्रीडिंग करने के लिए, इस बात को आपको ध्यान देना होगा। इसके बाद आता हूँ पानी का टेम्परेचर। वाटर का टेम्परेचर क्या होना चाहिए? वाटर का टेम्परेचर होना चाहिए छब्बीस डिग्री टू अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड, इसके बीच में आपको टेम्परेचर रखना होगा। तो इसके लिए आपको थर्मोस्टेट यानी हीटर का ज़रूरत होगा। तो आप हीटर कैसे सेटअप करेंगे उसका भी एक प्रोसेस है, आपको मैं बताता हूँ। आप मेरा पर्सनली रिकमेंड करता हूँ आपको, आप फ्राई हैच होने के दो तीन दिन पहले आप पानी में हीटर लगा दीजिए, थर्मोस्टेट लगा दीजिए। और थर्मोस्टेट जब आप लगाएंगे आपको बाईस डिग्री सेंटीग्रेड लगाना होगा पहला दिन। तो नेक्स्ट डे आपको दो डिग्री सेंटीग्रेड आपको बढ़ाना होगा, चौबीस करना होगा। फिर नेक्स्ट डे आपको छब्बीस करना होगा। ऐसे करके आपको छब्बीस से अट्ठाईस डिग्री बीच तक आपको टेम्परेचर रखना होगा। पहले दिन ही आप अट्ठाईस डिग्री सेटअप करके थर्मोस्टेट मत लगाइए, आपको इस तरह का टेम्परेचर इंक्रीज करके थर्मोस्टेट लगाना होगा। तो इस बात को आपको ध्यान देना होगा। नेक्स्ट टॉपिक पर आता हूँ, पानी का कैसे आपको ध्यान देना होगा, वाटर का कैसे आप मेंटेन करेंगे। आपको पच्चीस परसेंट वाटर डेली चेंज करना होगा लगातार चौदह डेज, दो हफ्ता तक आपको पच्चीस परसेंट वाटर चेंज करना होगा। अगर दो हफ्ता हो गया तो उसके बाद आपको पच्चीस परसेंट वाटर तीन दिन का बाद आपको चेंज करना होगा। थ्री डेज बाद आपको वाटर चेंज करना होगा। मानिए आज आप वाटर चेंज किया है तो थ्री डेज बाद आपको वाटर चेंज करना होगा पच्चीस परसेंट। ऐसा करके आपको वन वीक तक करना होगा। वन वीक जब हो जाएगा ऐसे करके, तब आपको नॉर्मली जो वीकली पच्चीस परसेंट वाटर चेंज करना होता है सभी मछली के लिए, वो उस तरह का ही आपको प्रोसेस करना होगा। तो वाटर चेंज करने के तौर पे आपको ये बात ध्यान देना होगा, इस प्रोसेस में आपको वाटर चेंज करना होगा। वाटर चेंज करके आप जब नया पानी डालेंगे, वो जो नया पानी का टेम्परेचर और अपना जो टैंक का पानी का टेम्परेचर, वो दोनों ही टेम्परेचर इक्वल होना चाहिए। इस बात को आपको ध्यान देना होगा, नहीं तो अपना जो फ्राई है वो मरने लगेगा।
तो जब भी अभी नया पानी डालेंगे आपका टैंक का वाटर का टेम्परेचर को इक्वल करके आप नया पानी डालेंगे। तो नेक्स्ट जो टॉपिक है, सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है फीडिंग। बहुत लोगों ने मुझे पूछा है पर्सनली कि फीडिंग क्या देना चाहिए फ्राई को। तो मैं मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वही आपको साथ शेयर करूंगा मैंने क्या फीडिंग दिया है। मैंने टेट्राबिट का ऑल कंप्लीट जो ये फूड आता है यही मैं फीडिंग कराता हूँ। ये पैलेट लेकर मैं टैंक के अंदर डाल देता हूँ और वो फ्राई का जो पेरेंट्स है इस पैलेट को ग्राइंड करके यानी पीस के वो अपना फ्राई को फीडिंग कराता है। मैंने जो खुद पर्सनली एक्सपीरियंस है, मैंने खुद जो देखा है आपको वही शेयर करने जा रहा हूँ। इस पैलेट को वो पीस के पाउडर बनाकर अपना फ्राई को फीडिंग कराता है। आप भी ऐसा करके देखिए, आपको भी काम हो जाएगा। और फीडिंग के लिए आप एक योग भी दे सकता है, अंडे का जो अंदर का पार्ट है वो आप फीडिंग के लिए दे सकते हैं, लेकिन उसका एक प्रोसेस है। अगर आपने वो प्रोसेस नहीं जानता है, आप नीचे जो दिया गया व्हाट्सएप नंबर है मेरा, आप उसमें कांटेक्ट कीजिए, मैं आपका पूरा प्रोसेस बता दूंगा। और आप इस तरह का ब्राइन सिम का जो फ्राई आता है, आप ये भी उस फ्राई को फीडिंग करवा सकता है। और आपका बजट थोड़ा हाई है तो इस तरह का एक पाउडर आता है जिसको डाफनिया पाउडर कहता है। ये डाफनिया पाउडर आप अपना फ्राई को फीडिंग करवा सकता है। ये डाफनिया पाउडर आपको कोई भी ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएगा और मेरा वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके भी लिंक दिया गया है, आप वो जाकर वो खरीद सकते हैं और अपना फ्राई को फीडिंग करवा सकता है। तो फ्रेंड्स यही था polar blue parrot fish का फ्राई का केयर। उम्मीद करता हूँ आपका सारा डाउट क्लियर हो गया इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आपका ये वीडियो हेल्पफुल हुआ। अगर आपका ये वीडियो हेल्पफुल हुआ, अगर आपका ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और ऐसे ही फिशेस के बारे में इंफॉर्मेशन पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रखना। तो मिलते हैं अगली वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल।